हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, परंतु आज का मैच काफ़ी दमदार रहा। तो आज जोश ने उड़ाए इंडियन क्रिकेट टीम के होश। तो भाई जॉश बटलर ने इंडियन टीम की जो बॉलिंग है उसकी बैंड बजा दी आज। तो काफ़ी बेहतरीन बल्लेबाजी की। तो इस मैच को शुरू से जानेंगे क्या इंडियन और इंग्लैंड टीम की बैटिंग और बॉलिंग में क्या डिफरेंस रहा। तो भाई सबसे बड़ा जो इस मैच में डिफर था वो था भाई पावर प्ले। पावर प्ले के अंदर जो इंडिया की टीम है उसके कहाँ चौबीस पच्चीस रन पर तीन विकेट गिर चुके थे, वही सिमिलर फर्स्ट मैच में था। और सेकंड जो इंग्लैंड का पावर प्ले था उसमें छप्पन रन पर भी एक ही विकेट था। तो यहाँ आप देख सकते हो कि इंग्लैंड के बैट्समैन ने एक स्पेसिफिक बॉलर्स को टारगेट किया और उसके खिलाफ कम से कम बहुत सारे रन बनाए। तो भाई बटलर ने युजवेंद्र चहल को टारगेट किया और कहीं ना कहीं पहले ही ओवर में सत्रह अठारह रन एक विकेट खोने के बावजूद बना दिए। तो इसमें क्या एक फ़र्क दिखा कि पावर प्ले के बाद जो इंग्लैंड ने जनरेट किया कि हाँ भी उन्होंने स्पीड बढ़ा दी और स्ट्राइक रोटेट करते रहे। और फील्डिंग भी एक बहुत बड़ा इशू था कि हाँ भाई जहाँ सिंगल आना चाहिए था वहाँ डबल लिए जा रहे थे इंग्लैंड और इंडियन फील्डर्स के ऊपर प्रेशर बिल्ड कर रहे थे। उसके अलावा इंडियन बैट्समैन, इंडियन जो फील्डर है उन्होंने बहुत सारी कैचेस छोड़ी, विराट कोहली और युजवेंद्र चहल ने बहुत सारी कैचेस छोड़ी। उसके अलावा तो भाई स्टार्ट करने में काफ़ी प्रॉब्लम देखी और टीम सिलेक्शन में भी काफ़ी मुद्दा बन के आ रहा है, क्योंकि जो के एल राहुल है वो लगातार फ्लॉप होते जा रहे हैं, परंतु उनको खिलाया जा रहा है, परंतु जो बॉलर है वो कम पड़ गया लगातार। आप एक जानते हो कि जो हार्दिक पांड्या है वो एक सिक्स्थ बॉलर है, वो एक जो बोलते हैं ना कि हाँ टिपिकल बॉलर नहीं है वो, वो आपको क्रूशियल मोमेंट पे विकेट देंगे, परंतु जहाँ पे उनको एक फ्रीली माइंडेड से वो बॉलिंग कर सके, वो जब करते हैं वो six as a sixth bowler option के रूप में उनको लाया जाए और वो विकेट निकाल के आपको देंगे। उसके अलावा दीपक चहर को मौका ज़रूर दिया जाना चाहिए था, या फिर आपके नवदीप सैनी उनको भी दे सकते थे, परंतु ऐसा नहीं किया। तो भाई उनके पास छठा ऑप्शन है ही नहीं कुछ। अगर कोई एक बॉलर का अच्छा दिन नहीं है तो आप उसको ओवर हटा सकते हैं। यही काम इंग्लैंड ने किया, जो बॉलर अच्छा नहीं कर रहा था उसको रिमूव किया और जो एज अ सिक्स्थ और सेवन्थ बॉलर है उसका यूज़ किया बहुत ही शानदार तरीके से। और क्या इस मैच में स्टोरी देखने को मिली, जो विराट कोहली थे वो इंडिविजुअली परफॉर्मेंस दिखा रहे थे, बजाय कि उनका ना किसी के साथ अच्छी पार्टनरशिप लगी, परंतु दूसरी साइड से रफ्तार बिल्कुल भी नहीं मिल रही थी। हालांकि एक दो छक्के चौके हार्दिक पांड्या ने भी लगाए और श्रेयस अय्यर ने भी थोड़ी सी पार्टनरशिप लगाई, परंतु उनका सौ का भी स्ट्राइक रेट होता है, तो इसमें क्या बड़ी बात है भाई। आप सब जानते हो जब दोनों तरफ से रन की बरसात हो तब देखने मजा आएगा। और इंडिया के कम से कम बीस से पच्चीस रन शॉर्ट थे, तो अगर इंडिया 180 190 तक जाती तो भाई थोड़ा कॉम्पिटिटिव दिखता और काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती। परंतु इंडिया की तरफ से जो बॉलिंग थी स्टार्टिंग भुवनेश्वर कुमार ने कोई गलती नहीं की, परंतु शार्दुल ठाकुर की तरफ से बहुत सारे रन निकाले गए। और इसमें यह आप देख सकते हो कि यहाँ भी शार्दुल ठाकुर की जगह ही लाया जाए दीपक चहर को, या फिर किसी एक बैट्समैन को निकाल के लाना पड़ेगा, क्योंकि एक एडिशनल बैट्समैन के साथ खेल रहे हैं। वो जब खेला जाता है जब आप एक डिफेंसिव माइंडसेट से जाएं, यानी कि आप अपनी बैटिंग को डबल स्ट्रॉन्ग करें और बॉलिंग को हल्की सी वीक रहने दें। ये जब होता है जब आप एक बड़ा टारगेट चेस करने के लिए जाते हैं, परंतु शायद विराट कोहली भूल गए यहाँ पर वो पहले बैटिंग करने आई थी ना कि पहले बॉलिंग करने। तो वही अब दो मैचों में तो तीनों मैचों में ये हुआ है कि हाँ भाई जो टॉस जीता वो मैच जीता है। अब क्या फोर्थ मैच में भी यही होगा, और फोर्थ मैच के लिए क्या सोच सकती हो आप कि हाँ भाई किसी एक टीम के अंदर चेंज लाना पड़ेगा। इंग्लैंड तो मेरे हिसाब से सेम इलेवन ही जाएगा, वो तो कोई चेंज करेगा नहीं, परंतु इंडियन टीम में काफ़ी बड़ी दिक्कत है, जहाँ मैच हारते हैं वहीं अनस्टेबल है, वहीं टीम चेंज कर देते हैं। तो भाई विराट कोहली देखते हैं कि आगे आने वाले मैचों में किसको चेंज करेंगे और किसको टीम में जगह देंगे। तो आज बड़ा फैक्टर ये भी देखा कि हाँ भाई रोहित शर्मा इतना खास परफॉर्मेंस बिल्कुल नहीं कर पाए। उनसे बहुत एक्सपेक्टेशंस थी कि हाँ भाई वो एक कम से कम एक फिफ्टी तो लगा के दें और काफ़ी बेहतरीन स्टार्ट दे, परंतु ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। सत्रह गेंदों पर सोलह के करीब रन थे उनके और स्टार्टिंग में उनको एक, बल्कि उनको एक चांस भी मिला, परंतु उसके बावजूद भी वो परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। हालांकि ट्रूथ है ये भी, और हालांकि हम उम्मीद करेंगे जो रोहित शर्मा है नेक्स्ट मैचों में, आने वाले मैचों में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाएं। और भाई इस मैच में हार का फैक्टर मैंने आपको बता दिया, आप बताइए इस मैच में सबसे ज़्यादा क्रूशियल पॉइंट क्या थे, क्या रीज़न थे इंडिया की हार के, और सबसे ज़्यादा मेन मकसद क्या हो सकता है कि हाँ भाई नेक्स्ट मैच में क्या किस मुद्दे के साथ उतर सकते हैं। तो भाई अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको इस मैच में सबसे ज़्यादा बड़ा टर्निंग पॉइंट क्या लगा। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।